हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको सिंह राशि के बारे में बताऊंगा। सिंह राशि वाले जितने भी बच्चे हैं, लड़के लड़कियां, वे किस राशि से विवाह करें तो शुभ रहता है, किस राशि से विवाह करें तो अशुभ स्थिति रहेगी। और यदि आपकी संतान है उसकी राशि सिंह नहीं है तो आप यह भी समझ सकते हैं कि यदि कोई रिश्ता आया और रिश्ते जहाँ से आते हैं वहाँ पर यदि कोई सिंह राशि वाला मिलान आया तो उससे भी आप समझ सकते हैं कि आपकी संतान का विवाह सिंह राशि से करें या ना करें। तो इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप समझ पाएंगे। सबसे पहले तो आपको राशियों को समझना पड़ेगा कि राशियां जो है उनके स्वामी कौन-कौन से ग्रह हैं। इसके बारे में मैं पूर्व में भी जानकारी दे चुका हूं और मेष से कर्क तक चार राशियों के बारे में बता चुका हूं कि वे किस राशि से विवाह करें तो शुभ स्थिति रहेगी, किस राशि से विवाह करें तो अशुभ स्थिति रहेगी। आप चाहें तो वे वीडियो भी देख सकते हैं। नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, यहाँ पर इसे दबाएं, इस चैनल के सदस्य बनेंगे तो आने वाले समय में सभी जानकारियाँ आपको समय पर मिल पाएगी। तो सबसे पहले तो आप ग्रहों को समझें कि सात ग्रह हैं, उनकी कौन-कौन सी राशियां हैं, जैसे मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, सूर्य, चंद्रमा। तो मंगल की मेष और वृश्चिक राशि है, शुक्र की वृषभ और तुला राशि है, बुध की मिथुन और कन्या राशि है, चंद्रमा की कर्क राशि है। और आज बात हो रही है सिंह राशि की, उसका स्वामी सूर्य है। धनु और मीन राशि का स्वामी गुरु है, मकर और कुंभ राशि का स्वामी शनि कहलाता है। अब इनकी मित्रता भी समझ लें कि जैसे सूर्य की सिंह राशि है और सूर्य का मित्र है सबसे पहला चंद्रमा, फिर मंगल, फिर गुरु, फिर बुध। ये चारों जो हैं, मंगल, बुध, गुरु, चंद्रमा, ये चारों सूर्य के मित्र हैं। शत्रु कौन से ग्रह हैं? शुक्र और शनि। अब एक एक राशि को समझते हैं। सबसे पहले बात करें मेष राशि की, तो मेष राशि का स्वामी कौन सा ग्रह है? मंगल। मंगल सूर्य की मित्रता है, तो मेष और सिंह राशि का विवाह हो सकता है। आपकी सिंह राशि है तो आप मेष राशि से विवाह कर सकते हैं।
अच्छा, यहाँ पर एक बात और है कि मेष राशि और सिंह राशि दोनों में भकुट दोष भी बहुत सी बार देखा जाता है। जब आप कंप्यूटर से गुण देखते हैं तो वहाँ पर नवम पंचम भकुट दोष देखा जाता है, लेकिन मेष और सिंह राशि में नवम पंचम भकुट दोष नहीं लगेगा। नवम पंचम का सीधा अर्थ है कि राशि से आपकी जो राशि है उससे पांचवी राशि और नौवीं राशि से नवम पंचम दोष लगता है, लेकिन मित्र राशि है तो दोष समाप्त हो जाएगा, भकुट के सात गुण जुड़ जाएंगे। तो मेष और सिंह राशि में भकुट दोष नहीं लगेगा और सात गुण बढ़ जाएंगे, मिलान शुभ हो जाएगा। अब दूसरी राशि है वृषभ, इसका स्वामी शुक्र है। तो शुक्र की राशि से सूर्य की राशि का विवाह करना शुभ नहीं रहता है। शास्त्रोक्त देखें तो शत्रु राशियां हैं, तो वृषभ राशि और सिंह राशि में शत्रुता है। मिथुन की बात करें, तीसरा नंबर जो है मिथुन राशि का है, तो मिथुन राशि का स्वामी बुध है। सिंह राशि से विवाह करें तो कोई समस्या वाली बात नहीं है। कर्क और सिंह का विवाह किया जा सकता है। इसमें भकुट दोष, जिसे दीर्घद्वादश दोष भी कहते हैं, यह दोष नहीं लगेगा क्योंकि राशि मित्रता है। तो कर्क राशि का सिंह राशि से भकुट दोष नहीं लगेगा, विवाह किया जा सकता है, सात गुण और जुड़ जाएंगे। यदि आपकी सिंह राशि है और आगे से मिलान आया, उसकी भी सिंह राशि है, तब भी एक ही राशि है, स्वामी दोनों का सूर्य है, तो कोई समस्या वाली बात है ही नहीं। यहाँ पर नाड़ी वगैरह दोष भी बहुत कम लगते हैं, इस बात को भी समझ लें। फिर कन्या राशि की बात करें तो सिंह और कन्या में भी भकुट दोष नहीं लगेगा। कई शास्त्रों में इस बात को लिखा गया है कि सिंह और कन्या राशि में भकुट दोष नहीं लगता है। यहाँ पर सात गुण जुड़ जाएंगे, मिलान शुभ हो जाएगा, क्योंकि कन्या राशि का स्वामी बुध है, सिंह राशि का स्वामी सूर्य है ही, दोनों में मित्रता है। तुला और सिंह राशि, सातवां नंबर है तुला राशि का। सिंह राशि से विवाह करें तुला राशि वाले तो यह स्थिति श्रेष्ठ नहीं होती है। अगली राशि वृश्चिक, तो वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल है, सिंह राशि से विवाह किया जा सकता है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। बहुत से दोष भी कट जाते हैं।
अगली राशि है धनु। धनु राशि सिंह राशि से यदि गिने आप तो सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु पांचवी पड़ेगी। यहाँ पर भकुट दोष नहीं लगेगा, इसे नवम पंचम दोष कहते हैं। सिंह राशि से धनु राशि जो है वह पांचवी पड़ती है और धनु से सिंह राशि नवी पड़ती है, तो नवम पंचम दोष इन राशियों में नहीं लगेगा। नवी और पांचवी राशि होने के बाद भी दोष नहीं लगेगा क्योंकि राशि मित्रता है और सात गुण बढ़ जाएंगे बकुट के। अगली राशि है मकर। तो मकर और सिंह राशि में षडाष्टक दोष लगता है, बकुट दोष लगता है। सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धन, मकर, छठी राशि पड़ती है मकर राशि सिंह राशि से, और मकर से गिने तो सिंह राशि आठवीं पड़ती है, तो छः आठ का षडाष्टक दोष लगेगा क्योंकि राशि मित्रता नहीं है। अगली राशि है कुंभ। कुंभ से भी विवाह करना ठीक नहीं रहेगा। सिंह राशि स्वामी सूर्य, कुंभ का स्वामी शनि, मकर का भी शनि, तो यहाँ मित्रता नहीं है। अगली और अंतिम राशि मीन राशि, इसका स्वामी गुरु होता है और यहाँ से अगर आप सिंह राशि तक जाएं तो मीन, मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह छठी पड़ेगी राशि। सिंह राशि मीन राशि से गिनने पर छठी पड़ेगी और सिंह राशि से मीन राशि तक गिने, क्योंकि मीन का बारह नंबर अंक है, बारह नंबर राशि। अच्छा, एक बात और समझ लेवें आप, बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं, चंद्र राशि है या जन्म राशि है, तो जन्म राशि और चंद्र राशि एक ही बात है। आपकी कुंडली में चंद्रमा किस अंक पर बैठा हुआ है वही आपकी राशि होती है। जैसे एक नंबर पर बैठा हुआ है तो मेष राशि, दो पर है तो वृषभ राशि, तीन पर है तो मिथुन, चार पर है तो कर्क, और आज बात हो रही है सिंह राशि की, तो आपकी कुंडली में यदि चंद्रमा पाँच नंबर अंक पर बैठा हुआ है तो आपकी सिंह राशि होगी। सामान्य सी बात है, और इसे जन्म राशि कहते हैं। चंद्र कुंडली भी इसी से बनती है, पाँच नंबर अंक से। तो मीन राशि से मित्रता होने के कारण, क्योंकि मीन राशि का स्वामी गुरु है, धनु और मीन इन दोनों राशियों का स्वामी गुरु है, तो यहाँ पर किसी प्रकार का भकुट दोष नहीं लगेगा। सिंह राशि वाले धनु राशि से भी विवाह कर सकते हैं, मीन से भी कर सकते हैं, मीन से षडाष्टक दोष नहीं लगेगा। इस बात को आप समझ लें।
अब बात करें वृषभ राशि है, जैसे वृषभ राशि है, तुला राशि है, मकर से विवाह करना शुभ नहीं रहेगा, लेकिन शनि की कुंभ राशि है तो यहाँ पर भकुट दोष नहीं लगता है। जैसे वृषभ, तुला और कुंभ, इनमें यदि ये राशि वाले, वृषभ राशि वाले, तुला राशि वाले, कुंभ राशि वाले सिंह राशि से विवाह करें तो भकुट दोष नहीं लगेगा। लेकिन फिर भी शत्रुता तो है ही, फिर भी यदि विवाह करना चाहते हैं तो कुंडली देखें, कुंडली में सप्तम भाव को देखें, सप्तम भाव के स्वामी को देखें, सप्तम भाव के कारक को देखें। लड़की है तो गुरु की स्थिति देखें, मंगल की स्थिति देखें, लड़का है तो शुक्र की स्थिति देखें। सारी स्थितियां अच्छी है और गुण 18 से अधिक हैं, 20 से अधिक हैं तो और अच्छी बात है, तो शत्रु राशि से भी विवाह किया जा सकता है, लेकिन कुंडली की स्थिति भी अवश्य देखें। तो आज आपने समझा कि सिंह राशि वाले जितने भी जातक हैं वे मंगल की राशि मेष और वृश्चिक से विवाह कर सकते हैं, बुध की राशि मिथुन और कन्या से विवाह कर सकते हैं, चंद्रमा की राशि कर्क से विवाह कर सकते हैं, गुरु की राशि धनु और मीन, ये दो राशियां गुरु की राशियां हैं, इनसे विवाह कर सकते हैं। शुक्र की राशि वृषभ और तुला के साथ आवश्यकता विशेष में ही विवाह करें। उसमें मैंने कुंडली की स्थिति भी आपको बताई है कि कुंडली अवश्य देखें। और एक स्थिति और है, शनि की राशियां मकर और कुंभ, तो मकर से तो मना ही है, लेकिन कुंभ से यदि विवाह करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी कुंडली की स्थिति अवश्य देखें, तभी विवाह करें। कुंडली की स्थिति अच्छी है, ग्रहों की स्थितियां अच्छी है, दशाएं भी शुभ है, तो सिंह राशि वाले कुंभ से भी विवाह कर सकते हैं। लेकिन हमारे शास्त्रों में शुक्र की राशि वृषभ तुला, शनि की राशि मकर और कुंभ से सिंह राशि का विवाह करना ठीक नहीं कहा गया है, तो इस बात को अवश्य समझें। लेकिन होता यह है कि किसी भी पर्टिकुलर एक राशि को यदि आप देखें तो उसमें अनेक लोग जन्म लेते हैं, सभी का स्वभाव एक जैसा नहीं होता है। उसका कारण यह है कि वे सभी अलग-अलग समय पर पैदा होते हैं, उनकी जन्म तारीख भी अलग होती है और उनका वर्ष भी अलग होता है, कुंडली में ग्रहों की स्थितियां भी अलग-अलग होती है, तो उनके आचार विचार सभी अलग-अलग होते हैं। तो कुंडली पर ध्यान देना, सबसे पहले तो ध्यान कुंडली पर ही देना होता है। उसके बाद यदि गुण भी ठीक मिल जाएं तो सारी स्थितियां शुभ हो जाती है। तो यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।